सो हाय एवरीवन जी, कैसे हैं आप सब? मैं राजन चौधरी, Manzil Immigration. आज बात करेंगे यूके या कनाडा Monthly Living Cost की। आज मैं बात करूंगा यूके में जाना चाहिए या कनाडा में जाना चाहिए। सबसे पहले हम बात करते हैं कनाडा की। कनाडा में आपका सबसे पहले मैं रेंट की बात करूं, 600 डॉलर आपका रेंट रहता है जहां पर आप रहते हो। आपके कमरे का, मकान का जो खर्चा रहता है 600 डॉलर कनाडा में रहता है। अगर मैं मंथली यूके की बात करूं तो 545 डॉलर, 545 डॉलर आपका रहता है। थोड़ा सा फर्क पड़ गया। मैं बात करूं अगर ट्रैवल की, ट्रैवल में कम से कम आपको 300 डॉलर मंथली आपको खर्च करना पड़ता है कनाडा में। और अगर मैं बात करूं यूके की, तो यूके में आपको 90 डॉलर मंथली ट्रैवल पे खर्च करना पड़ता है। दूसरे एक्सपेंसेस में अगर बात करूं तो 40 डॉलर कनाडा में भी खर्च होते हैं और 40 डॉलर आपके यूके में भी खर्च होते हैं। उसके बाद ग्रोसरीज की अगर मैं बात करूं तो कनाडा में 300 डॉलर खर्च होता है और यूके में 200 डॉलर खर्च होता है। थोड़ा सा फर्क है। टोटल, टोटल की अगर मैं बात करूं 1090 डॉलर आपका जो है वो खर्च होता है मंथली, ठीक है। इंडियन रुपीस की बात करूं तो तिरसठ हजार रुपए आपके कनाडा में खर्च होते हैं मंथली, जो आपका कम से कम खर्चा है ही है। अगर मैं बात करूं यूके की, यूके में आपके 875 डॉलर जो हैं वो खर्च होते, पाउंड जो है वो खर्च होते हैं, जो इंडियन रुपीस बनते हैं 89,000। किसी भी तरह का कोई मन में सवाल है, डाउट है, आप हमारी ब्रांच Manzil में आकर के विजिट कर सकते हैं या फिर हमारे WhatsApp number double nine one four six one five six zero five पर अपनी प्रोफाइल शेयर कर सकते हैं, जिसके बाद हमारे एक्सपर्ट काउंसलर्स आपको प्रॉपर बताते हैं कि आपके लिए बेटर क्या है, कौन सा कॉलेज, कौन सी यूनिवर्सिटी, कौन सी सिटी, कौन सा कोर्स, हर चीज़ आपको सिस्टमेटिकली गाइड की जाती है ताकि आपकी रेलिवेंसी के अकॉर्डिंग आपको कोर्स मिले, यूनिवर्सिटी मिले, जॉब मिले। किसी भी तरह का मन में सवाल है तो आप हमारी ब्रांच Manzil में आकर भी विजिट कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स के जरिए इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। Thank you so much guys, मुस्कुराते रहो, मुस्कुराहट देते रहो, खुश रहो। Thank you.